प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी और कैसी चल रही है आप लोगों की बोर्ड एग्जाम की तैयारी? तो उम्मीद करूंगा आप सभी काफी बेहतर होंगे और आपकी पढ़ाई भी लगातार बेहतरीन तरीके से चल रही होगी। तो भाई आज का ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो पे आपको बताने वाले हैं 210 ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यानी कि जो 210 क्वेश्चन होंगे भाई ये आपके होने वाले हैं Physics, Chemistry और बायोलॉजी से, यानी पीसीबी, जितने भी पीसीबी वाले स्टूडेंट हैं आज के इस क्लास को पूरा करके जाइएगा। आपको ये जो टॉपिक बता रहा हूं कम समय में बेहतर तैयारी के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके होने वाले हैं। तो जितने भी छात्र 2025 में बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा और आपको मैं 100% गारंटी के साथ और वादा करता हूं कि अगर आप लोग ये बताए गए सारे के सारे क्वेश्चंस को अच्छे तरीके से कर लेते हो तो बोर्ड एग्जाम में आप आराम से जो 70-70 नंबर का आपका पेपर रहेगा तीनों सब्जेक्ट में, इसमें आप आराम से 60 प्लस अचीव करोगे हर एक सब्जेक्ट में। तो चलिए फिर शुरू करते हैं इस कमाल के वीडियो को और सबसे पहले यहाँ पर शुरुआत होगी आज भाई साहब Physics से, ठीक है। तो सारे क्वेश्चनों को आपको करना क्या, ध्यान दीजिएगा। आपको एक क्वेश्चन बैंक जो आप तैयारी करते हैं, क्वेश्चन बैंक लेकर के बैठ जाना और इन सारे क्वेश्चनों को पहले एक बार टिक कर लेना। फिर देखो इससे प्रॉफिट आपको क्या होने वाला है, क्योंकि आपको पता है भाई आपका नवंबर चल रहा है, ठीक है, और नवंबर के बाद भाई आप आ, आ जाएगा आपका दिसंबर और फिर जनवरी, मात्र तीन महीने का टाइम है। और इन तीन महीनों में आपको वही चीज़ें पढ़नी है जो कि बोर्ड के लिए सबसे इंपॉर्टेंट हो, क्योंकि वैसे तो अगर आप Physics की बात करो तो यहाँ पर होंगे आपके दो अढ़ाई सौ क्वेश्चन होंगे। अब आप सारे तो क्वेश्चन आप तैयार नहीं कर पाओगे, तो इसलिए वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही आपको मैं बताऊंगा जो कि बोर्ड एग्जाम के लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होंगे। चलिए फिर शुरू करते हैं चैप्टर नंबर फर्स्ट से लेकर के यहाँ पर लास्ट तक में कितने क्वेश्चन करने हैं। तो पहला प्रश्न आपके सामने है विद्युत आवेश तथा आवेश के प्रकार। तो पहला ही चैप्टर है विद्युत आवेश तथा क्षेत्र, जिससे कि ये क्वेश्चन आपका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और बोर्ड एग्जाम में ये प्रश्न काफी बार पूछा गया है, ठीक है ना। तो इस प्रश्न को आप लोग कर लीजिएगा, ये थ्योरी वाला प्रश्न है। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन है कूलाम का नियम। भाई ये बोर्ड एग्जाम में जो क्वेश्चन है ना पूरा समझ लेना, दो नंबर से ज्यादा में ही पूछा जाएगा, दो नंबर से ज्यादा में, है ना। तो कूलाम का नियम काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है जो कि आपने पढ़ा है, F equal to one upon four pi epsilon naught, है ना, Q one Q two upon R square, जो कि इस प्रकार से आपको प्रूफ कर, आपने किया होगा। तो इसको थ्योरी के साथ पूरा तैयार करना है, यानी परिभाषा के साथ आपको इसको करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने देख सकते हो यहाँ पर तीसरा प्रश्न जो कि है भाई विद्युत बल रेखाएं क्या होती हैं, फिर है विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, ठीक है, ये भी थ्योरी वाला प्रश्न है। और डेरिवेशन भी जितने बोर्ड एग्जाम में आएंगे उनको भी आपको साथ में बताया जाएगा। तो पांचवा प्रश्न देख सकते हो यहाँ पर है, और पांचवा जो प्रश्न है वो बोर्ड एग्जाम में लॉन्ग के अंतर्गत आएगा, यानी जो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है और डेरिवेशन के अंतर्गत ये पूछा जाएगा। देख सकते हो प्रश्न क्या कह रहा है कि विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण की अक्षीय रेखा में, यानी अक्षीय स्थिति के लिए है ये प्रश्न, ठीक है ना, इसके लिए भैया अक्षीय स्थिति में स्थित क्या है, बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक बताना है। तो ये क्या है, डेरिवेशन हो गया आपका, और डेरिवेशन वाले क्वेश्चन आपके फर्स्ट चैप्टर से इसी प्रकार से आने वाले हैं, ठीक है ना।
ये डेरिवेशन है। इसके बाद आइए यहाँ पर देखते हैं नंबर सिक्स जो है ये भाई निरक्षीय रेखा के लिए है। एक आपका होता है देखो अक्षीय रेखा में और एक है भाई निरक्षीय रेखा में। तो ये दोनों में से एक प्रश्न पक्का बोर्ड एग्जाम में आने वाला है इस बार, और दो में से कौन सा आएगा ये तो क्लियर नहीं मैं बोल सकता हूं, लेकिन जैसे कि आपको पता है कि जैसे हमारा Physics है, इसमें आपके एक जो है सब्जेक्ट के सात सेट पेपर बनते हैं, सात सेट। तो किसी सेट में मान लो अक्षीय को रख देगा, किसी सेट में निरक्षीय को जो है रख दिया, तो आपको कौन सा सेट मिलता है ये तो आपके लक पर डिपेंड करेगा, है ना। तो बस दोनों को तैयार कर लीजिएगा, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण ये प्रश्न है इस चैप्टर से। अगला है गॉस की प्रमेय, ये तो बोर्ड एग्जाम के लिए बिल्कुल क्या है 110 परसेंट, वैसे 100 परसेंट होता है लेकिन 110 परसेंट भी बोलूँ तो भी गलत नहीं है, बिल्कुल ये फिक्स है, ठीक है। अगला प्रश्न यहाँ पर मोस्ट इंपोर्टेंट की सीरीज में है भाई साहब, अनंत विस्तार के रेखीय आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के लिए व्यंजक। तो ये भैया क्या है, गॉस की प्रमेय का आपका क्या है उपयोग, अनुप्रयोग है, ठीक है ना। तो ये अनुप्रयोग के अंतर्गत ये प्रश्न पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है क्वेश्चन नंबर नाइन, जिसमें बताया गया कि अनंत विस्तार की समरूप आवेशित कुचालक चादर के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक। तो देखो जो आपका आठवां प्रश्न है और जो नौवां प्रश्न है, ये दोनों गॉस की प्रमेय के क्या है अनुप्रयोग के अंतर्गत आते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर है दसवां, देख सकते हो, विद्युत विभव तथा विभवांतर क्या होते हैं, ये आपका इसके अंतर्गत पूछा जाता है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट की परिभाषा दीजिए, ठीक है। इलेक्ट्रॉन वोल्ट क्या होता है इसकी जो है आपको बतानी है डिफिनेशन, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाओ ट्वेल्व नंबर देखिएगा, इसमें करा विद्युत ध्रुव की अक्षीय स्थिति में क्या है किसी बिंदु पर विभव के लिए व्यंजक। अभी आपने अक्षीय और निरक्षीय रेखा में पढ़ा था किसके लिए, तो तीव्रता के लिए पढ़ा था। अब किसके लिए है भैया, तो ये अब जो है आपका है विभव के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये क्या है, विभव के लिए है। तो अक्षीय के लिए होता है एक, क्या होता है निरक्षीय के लिए। तो दोनों में आप देख सकते हो अक्षीय और निरक्षीय में विभव से और तीव्रता से दोनों से क्वेश्चन आपके बनने वाले हैं बोर्ड एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हो यहाँ पर तेरह नंबर, विद्युत ध्रुव की निरक्षीय के लिए हो गया ये। अगला है भाई विभव प्रवणता को समझाओ क्या होता है, चालक की धारिता, संधारित्र में देखो समांतर प्लेट संधारित्र और संयोजन, संधारित्रों का संयोजन दोनों से प्रश्न बनते हैं। और जो समांतर प्लेट संधारित्र वाला प्रश्न है ये तो बिल्कुल एकदम बेहद इंपॉर्टेंट है आपके लिए। ये जो प्रश्न है पूरा तीन नंबर से ज़्यादा में आता है, थ्री प्लस मार्क्स में, ठीक है ना। और मतलब तीन नंबर का लगभग आएगा। और जैसे कि अगर इसी प्रश्न को मान लो पाँच नंबर में रखा गया तो फिर पाँच नंबर में ऐसे इस, जो है इसके साथ कुछ ना कुछ और ऐड किया जाएगा, जैसे कि ये प्रश्न रहेगा और साथ में कोई एक छोटा सा न्यूमेरिकल भी इसी में रख दिया जाएगा, तो ये टोटल बन जाता है पाँच नंबर का प्रश्न, ठीक है। अगला प्रश्न आपके सामने है विद्युत धारा। नेक्स्ट यहाँ पर देख सकते हो ओम का नियम, ठीक है ना, बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओम का नियम श्रांति काल के आधार पर प्रूव करने के लिए आता है। तो ये है विशिष्ट प्रतिरोध अथवा प्रतिरोधकता के बारे में, विद्युत प्रतिरोध क्या है, विशिष्ट चालकता हो गया, प्रतिरोधों का संयोजन हो गया।
किरचॉफ के दोनों नियम, ठीक है ना, पहला और दूसरा हमने दोनों नियमों को आपको बताया है। एक आपको संधि के लिए है ना, संधि के लिए धारा का नियम जिसे बोलते हो, और एक आपका वोल्टता का नियम है ना, बंद पास के लिए जो होता है। तो दोनों नियमों को आपको अच्छे से तैयार कर लेना है, ठीक है ना। दोनों को हमने अच्छे तरीके से आपको बताया भी है कि एक जैसे संधि का नियम क्या था, उसमें संधि की ओर आने वाली जितनी धाराएं होती हैं उनको हम लोग पॉजिटिव लेते हैं, और जो दूर जाने वाली धाराएं होती हैं उनको निगेटिव लेते हैं, इस तरीके से, है ना। तो ये हो जाए, और एक आपका बंद पास के लिए होता है, तो उसको भी हमने कंप्लीट आपको पढ़ाया है, ठीक है। चलिए तो अब बढ़ते हैं यहाँ पर नेक्स्ट क्या है, बायो सावर्ट का नियम। तो ये बोर्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। एम्पियर का परिपथीय नियम, जो ये जो आपके नियम वाले क्वेश्चन है, इनमें से देखो आपको पता है कि नियम वाले प्रश्न बोर्ड एग्जाम में लगभग तीन प्रश्न जो है बोर्ड एग्जाम में हर पेपर के सेट में रखे जाते हैं, तीन प्रश्न से ज़्यादा ही आपको देखने को मिलेंगे। तो इन तीनों प्रश्नों को भाई साहब यहाँ पर इन्हीं में से लगभग उठा सकता है। एक आपका शुरू में हमने बताया कूलाम का नियम, तो वो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है ही। अगला प्रश्न देखो यहाँ पर आपके सामने आता है, चुंबकीय क्षेत्र क्या होता है, चुंबकीय फ्लक्स की परिभाषा, फैराडे के प्रेरण के नियम, ये भी आपका नियम वाला प्रश्न है। देखो आपके सामने नियम वाले जितने प्रश्न आएंगे उन सभी को बिल्कुल बेहतरीन तरीके से तैयार करना है, सारे के सारे नियमों को, ठीक है ना। तो इनको कर लीजिएगा। बाकी आपके पास नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आपके सामने है, स्वप्रेरण गुणांक क्या होता है, अन्योन्य प्रेरण गुणांक। तो गुणांक में देखो स्वप्रेरण भी इंपॉर्टेंट है और अन्योन्य प्रेरण भी इंपॉर्टेंट है। तो इनको देखो इनमें से ये नहीं कहा जा सकता कोई एक आएगा, ये दोनों बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। और मैंने बताया है कि आपको लगभग अस्सी प्रश्न जो है, अस्सी प्लस प्रश्न जो है वो Physics के कराए जाएंगे, और ऐसे ही आपको केमिस्ट्री में भी कराए जाएंगे, और फिर Biology की हम बात करेंगे इसी वीडियो में। तो ये आपके लिए ऐसे प्रश्न होने वाले हैं जिनको आप भूल कर भी नहीं भूल सकते हो, ये याद रखना। विभिन्न प्रकार के कह रहा है प्रत्यावर्ती धारा परिपथ, इसमें आपके कौन कौन से आते हैं, जैसे कि एक आपका एलसीआर परिपथ है, एक आपका एलसी परिपथ, यहाँ पर एलसी कर लेना, ठीक है, एक एलआर परिपथ है, इसको आप एलसी कर सकते हो। तो ये तीन जो परिपथ हैं ये तीनों जो है बेहद इंपॉर्टेंट है आपके लिए और इनको आपको करना ही पड़ेगा। नेक्स्ट आता है वाटहीन धारा क्या होती है, ट्रांसफार्मर के प्रकार, इसमें आपको जो है दो प्रकार के ट्रांसफार्मर, जैसे कि आपको पता है, एक आपने पढ़ा है उच्चाई है ना, और एक आपने क्या पढ़ा है अपचायी। तो दोनों को एक्सप्लेन करने के लिए बोर्ड एग्जाम में ये पूछा जाता है, मतलब आप समझ लो कि ये जो प्रश्न है पूरा ये पाँच नंबर के लिए आपका आने वाला है, ठीक है। इसमें आपका पूछेगा कार्यविधि भी पूछेगा, सिद्धांत पूछ लेगा, है ना, चित्र भी बनाने के लिए पूछ लेगा। तो इस तरीके से पूरा प्रश्न आपका बोर्ड एग्जाम में बनता है। नेक्स्ट देख सकते हो ट्रांस ट्रांसफार्मर की कार्यविधि सिद्धांत, विद्युत जनित्र यानी कि जो आपका जनरेटर है, डायनेमो जो हो गया जिससे आप विद्युत उत्पन्न करते हैं, मैक्सवेल का समीकरण हो गया, मैक्सवेल के विद्युत चुंबकीय तरंग का सिद्धांत हो गया, है ना, विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम, प्रकाश का परावर्तन, यहां से जो है आपकी स्टार्ट होती है सेकेंड पार्ट, है ना।
भाग दो जो आपका दूसरा पार्ट है। अभी तक हमारा ये ऊपर जो है चल रहा था पहली बुक चल रही थी, अब यहाँ से सेकंड बुक जो है बयालीस नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट होती है आपकी। तो चलिए अब प्र, प्रकाशिकी में देखो आपके सामने है प्रकाश का परावर्तन, गोलीय दर्पण के लिए यूवीएफ में संबंध, प्रकाश का अपवर्तन से पूछेगा या परावर्तन पूर्ण आंतरिक परावर्तन हो गया। और इन सभी क्वेश्चनों को मैं आपको जल्दी में बता रहा हूं ताकि आप लोग जल्दी से इनको कहीं ना कहीं लिख लें और इनका आपको सोल्यूशन भी मिलेगा। मैं वीडियो के अंत में बता दूंगा किस तरीके से आपको पूरा सोल्यूशन जो है मिलने वाला है कंप्लीट तरीके से, और आपके जो है बिल्कुल हाथों में आएगा, ठीक है ना। वो इस तरीके से आप लोग कर सकते हो। बाकी यहाँ से आपका है देखो क्या है प्रिज्म के अपवर्तनांक तथा न्यूनतम विचलन कोण में क्या है संबंध, यहाँ पर को है ना तो इसको काट लेना आप लोग, कोण में संबंध। इसके बाद आपका आता है यहाँ पर देख सकते हो प्रकाशिक माध्यम की परिक्षेपण या वर्ण विक्षेपण क्षमता, हाइगेंस की द्वितीयक तरंगिकाओं के सिद्धांत के आधार पर परावर्तन की व्याख्या, और एक आपका अपवर्तन की व्याख्या होती है। और इन दोनों परावर्तन और क्या है अपवर्तन, इनमें से एक क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड एंड वन परसेंट आपका आने वाला है, ठीक है ना। तो आप लोग ध्यान से इनको जो है तैयार करिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर गोलीय पृष्ठ में अपवर्तन का सूत्र, लेंस मेकर सूत्र की स्थापना, लेंस की क्षमता जो कि आपको पता है डायप्टर्स में मापी जाती है। फिर कुछ क्वेश्चन आपके दूरदर्शी और सूक्ष्मदर्शी में बनते हैं, तो यहाँ पर दूरदर्शी एवं सूक्ष्मदर्शी में और खगोलीय दूरदर्शी में इनमें क्वेश्चन आपके बनने वाले हैं, तो इनको भी आपको पढ़ लेना है, बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है। और मैं बोर्ड एग्जाम की तैयारी आपको लगातार ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के माध्यम से कराता भी रहूंगा। न्यूटन सूत्र की स्थापना हो गया, परस्पर संपर्क में रखे, ये जो चौवन नंबर का प्रश्न है ये बेहद इंपॉर्टेंट है आपके लिए। संपर्क में रखे दो पतले लेंसों की संयोजन से, यानी कि उनको मिला करके एक लेंस बनाया जाता है, तो उसकी फोकस दूरी जो कि हमने निकाल के आपको बताया था एक बटे एफ इक्वल टू एक बटे एफ वन प्लस एक बटे एफ टू, ये वाला फार्मूला अगर आपने देखा होगा तो हमने इसको प्रूफ किया था। और ये प्रश्न जो है हंड्रेड परसेंट बोर्ड एग्जाम में आपका आने वाला है। फिर आपका मानव नेत्र का सचित्र वर्णन, दूरदर्शी की विभेदन क्षमता एवं सीमा, हाइगेंस का सिद्धांत, हाइगेंस के तरंग सिद्धांत के आधार पर अपवर्तन की व्याख्या जो कि मैंने बताया आपको, तो ये अपवर्तन की व्याख्या बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। टोटल अट्ठावन प्रश्न हुए। अगला देखिएगा, प्रकाश का डॉपलर प्रभाव हो गया, व्यतिकरण क्या है और इसके लिए आवश्यक शर्तें, जो कि बहुत ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट है और कई बार ये प्रश्न बना है, ठीक है ना। व्यतिकरण क्या होता है पहले ये बताना है, फिर इसके लिए आवश्यक शर्तें कौन-कौन सी हैं ये भी बताना है। फिर देखिएगा यहाँ से प्रकाश तरंग का व्यतिकरण यंग का प्रयोग हो गया, फ्रिंज की चौड़ाई का व्यंजक, ये वाला जो प्रश्न है भैया बासठ नंबर वाला, इसको आप बेहद तरीके से एकदम समझ लो तैयार करना है। ये पाँच नंबर का अकेले आता है, मतलब सिंगल प्रश्न पाँच नंबर का बोर्ड एग्जाम में ये पूछा जाता है, ठीक है ना।
नेक्स्ट देखेंगे, यहाँ पर है प्रकाश का विवर्तन, कार्यफलन, देहली आवृत्ति क्या होती है। देखो आपको पता है प्रकाश वैद्युत प्रभाव में मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पर बता देता हूँ। इसमें होता यह है, जैसे प्रकाश विद्युत प्रभाव जब आपको पढ़ाया जाएगा तो इसमें कोई एक धातु का ऐसे टुकड़ा रहता है, इसमें भाई इलेक्ट्रॉन है, है ना, इलेक्ट्रॉन रहते हैं। तो इलेक्ट्रॉनों का मान लीजिए आपको उत्सर्जन कराना, तो इसमें आपको प्रकाश किरणें इस तरीके से धातु के टुकड़े पर डालनी है। जैसे कोई पराबैंगनी किरणें ये होती हैं, है ना, पराबैंगनी किरणें होती हैं ये इस तरीके से। इन पर जब आप प्रकाश किरणें डालते हैं तो ये जो प्रकाश किरणें होती हैं कुछ इस तरीके से होनी चाहिए कि ये जो है धातु के सतह से इन इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन करा सके। तो एक ऐसी नियत आवृत्ति की प्रकाश किरणें होनी चाहिए जो धातु की सतह से इन इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन करा सके, उनको वैसी आवृत्ति को हम बोल देते हैं देहली आवृत्ति, ठीक है ना। इस तरीके से जो है आप प्रकाश वैद्युत प्रभाव में सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करके मैंने बताया भी है और आप वहां पर पढ़ेंगे भी। प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या हो गया, प्रकाश विद्युत उत्सर्जन के नियम, आइंस्टीन का प्रकाश विद्युत समीकरण, रदरफोर्ड का अल्फा प्रकीर्णन प्रयोग हो गया, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की व्याख्या और हाइड्रोजन परमाणु का बोहर मॉडल, ठीक है ना। नेक्स्ट नाभिकीय बल, अर्धायु और हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की श्रेणियां, ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है जो बहत्तर नंबर का है। इसमें मैंने टोटल आपको पांच श्रेणियां पढ़ाई हैं। एक हमने पढ़ा था भैया इसमें क्या, लाइमन श्रेणी को पढ़ा था हमने, है ना, लाइमन श्रेणी। एक हमने पढ़ा था बामर श्रेणी, है ना, बामर श्रेणी, पास्चन श्रेणी हमने पढ़ा, एक ब्रैकेट श्रेणी होती है, ठीक है ना, एक होती है फुंडर श्रेणी। तो ये जो टोटल हमारी पांच श्रेणियां हैं बोर्ड एग्जाम के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है और कोई तीन श्रेणी आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा बोर्ड एग्जाम में, ठीक है। तो इनको कर लीजिएगा, बहुत ज़्यादा ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसलिए कह रहा हूँ आप इसको वेरी वेरी इंपॉर्टेंट की सीरीज में रख के चल लीजिएगा। चलिए अब देखते हैं यहाँ से नेक्स्ट आता है भाई बहत्तर नंबर तिहत्तर, अर्धायु और क्षय नियतांक में संबंध, नाभिकीय विखंडन हो गया, नाभिकीय संलयन हो गया, नाभिक की बंधन ऊर्जा और अर्धचालक ऊर्जा बैंड के आधार पर ठोसों के प्रकार हो गया, पीएन संधि डायोड का अग्र अभिनत है ना, और एक होता है भैया पश्च अभिनत। इसमें जो आपका यहाँ पर बेहद इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है वो होता है पीएन संधि डायोड का अर्ध तरंग दृष्टिकारी के रूप में उपयोग और एक होता है पूर्ण तरंग दृष्टिकारी रूप में उपयोग, ठीक है ना, अर्ध तरंग और एक पूर्ण तरंग, ये दोनों इंपॉर्टेंट है। दो में से एक प्रश्न 110% गारंटी है कि बोर्ड एग्जाम में आता ही आता है, चाहे कोई सा भी सेट आपको मिलने वाला हो। तो टोटल हमने यहाँ से 80 प्रश्न आपको बताए हैं, ठीक है ना, 80 प्रश्न जो कि पूरी Physics में मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए इतने ही थे, ठीक है। इतना अगर आप कर लेते हो तो आपको Physics से डरने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब हम आ जाते हैं भैया केमिस्ट्री में और यहाँ से आपको बताएंगे अब रसायन विज्ञान के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, ठीक है ना। तो अब आपकी स्टार्ट होगी केमिस्ट्री और अब आपको केमिस्ट्री का क्वेश्चन बैंक और किताब को खोल लेना है और इंपॉर्टेंट प्रश्नों को टिक करना है, ठीक है। चलिए तो यहाँ से करिएंगे हम लोग चैप्टर वाइज। पहला क्वेश्चन आपका जो पहला चैप्टर है विलयन सोल्यूशन चैप्टर से है, और इसमें है भैया विलयन क्या होता है तथा विलयन के प्रकार बताइए, ठीक है ना। हेनरी का नियम हो गया, मोस्ट इंपॉर्टेंट है बोर्ड एग्जाम के लिए नियम। देखो जिस तरीके से मैंने बताया था कि भैया Physics में नियम पूछे जाते हैं, सेम वैसे ही आपको केमिस्ट्री में भी नियम के अंतर्गत ये प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो चलिए पहला ही चैप्टर है और पहले ही चैप्टर से ये नियम जो है काफी इंपॉर्टेंट है, हेनरी का नियम और इसकी सीमाएं। तो सीमाएं भी देनी होगी। फिर आपका मोलरता, मोललता, इनमें क्या होता है देखो इसमें आपको इन दोनों टॉपिकों की परिभाषा करनी है कि क्या होती है मोलरता और मोलारता की परिभाषा, साथ में इसका सूत्र, क्योंकि इससे भैया बनने वाले हैं आपके आंकिक प्रश्न, जो आप न्यूमेरिकल जानते हैं ना, न्यूमेरिकल केमिस्ट्री में आंकिक प्रश्न आपके शुरुआत के इन्हीं तीन चैप्टर से पूछे जाएंगे। तो इसमें आपको याद रखना है, आपको परिभाषा के साथ उनका सूत्र जरूर कर लेना है, ठीक है। मोलरता और मोललता का मोल प्रभाव या मोल अंश, इसकी भी परिभाषा सूत्र। फिर आपका नियम देखो, हेनरी के नियम के बाद राउल्ट का नियम मोस्ट इंपॉर्टेंट है बोर्ड एग्जाम में, ये हंड्रेड परसेंट इन्हीं में से आएंगे। फिर क्या है आदर्श और अनादर्श विलयन, परासरण दाब, परासरण दाब क्या होता है, है ना। फिर विद्युत चालकत्व और चालकता, मोलर चालकता हो गया, कोलराउश का नियम, ये भी इंपॉर्टेंट है। फैराडे के विद्युत अपघटन के नियम, टोटल नियम में आपका चार नियम अब तक केमिस्ट्री में हमने बता दिया, और इन चार में से जो दो शुरू के जो दो हमने बताया, एक राउल्ट का नियम हो गया और एक आपका क्या था, हेनरी का नियम। ये दोनों बेहद इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। इलेक्ट्रोड क्या होता है, फिर आपका इलेक्ट्रोड विभव क्या है, ये आपको पूछा जाता है। विद्युत रासायनिक सेल, सेल का विद्युत वाहक बल जिसे आप बोलते हैं ई एम एफ, है ना, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, इससे रिलेटेड बोर्ड एग्जाम में भैया आते हैं न्यूमेरिकल, ठीक है। क्या आते हैं भैया, न्यूमेरिकल। न्यूमेरिकल आपका यहीं से बनने वाला है, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा रासायनिक बलगतिकी चैप्टर पे अब हम लोग स्टार्ट करेंगे यहाँ से। अब देखो यहाँ से जो आपका केमिकल काइनेटिक है, इसमें अभिक्रिया की दर पूछेगा और वेग क्या होता है, अभिक्रिया की कोटि और आणविकता में अंतर आता है, है ना, ये अंतर वाला प्रश्न है अठारह नंबर का जो है, यहाँ से पूछेगा अभिक्रिया की कोटि और आणविकता में अंतर स्पष्ट कीजिए, ठीक है। नेक्स्ट है वेग नियम या दर व्यंजक, फिर है अर्धायु काल, फिर है शून्य कोटि की अभिक्रिया क्या होती है, इसको उदाहरण देकर समझाइए, इस तरीके से क्वेश्चन आपका रिप्लेस करके पूछेगा, ठीक है ना। फिर क्या है प्रथम कोटि की अभिक्रिया के बारे में, तो यहां से भैया जो प्रथम कोटि की अभिक्रिया है ये तो फिक्स है, पूरा बोर्ड एग्जाम के लिए फिक्स है कि ये टपकेगा है, ठीक है ना, एकदम टपकेगा बोर्ड एग्जाम में ये प्रश्न। इसको क्या करना है, इसमें देखो क्वेश्चन कहाँ कहाँ से बनेगा, ये चीज याद रखना। इसमें जो प्रश्न है प्रथम कोटि की अभिक्रिया से, यहाँ पर इसका वेग स्थिरांक का व्यंजक पूछ सकता है या इससे न्यूमेरिकल आते हैं, ठीक है ना, न्यूमेरिकल भी इससे बनता है। और इसमें एक होता है अर्धायु काल का व्यंजक, ठीक है ना। तो तीन टॉपिक है आपका, एक वेग स्थिरांक, एक न्यूमेरिकल और एक अर्धायु काल। तो इन्हीं तीनों में से क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में बनते हैं और ये हंड्रेड परसेंट फिक्स है, तो इतना आपको ध्यान देना है। शून्य कोटि और प्रथम कोटि की अभिक्रिया में आंकिक प्रश्न जो कि मैंने बताया कि न्यूमेरिकल यहीं से आते हैं। फिर है डी ब्लॉक के तत्व में संक्रमण तत्व उन्हें को क्यों बोलते हैं, एक होता है लैंथेनाइड, एक होता है एक्टिनाइड। इन दोनों को एक्सप्लेन करने के लिए आएगा। उपसह संयोजन यौगिक में बात करें तो यहाँ से ज्यादातर बनता है भैया आईयूपीएसी, ठीक है, जो कि इस चैनल पर Topper Galaxy पर है ना सबसे ज्यादा मैंने आईयूपीएसी कराया है। तो आप लोग अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके रखिएगा, आपको सारे चीजें बिल्कुल ए टू जेड हर एक टॉपिक यहाँ पर मिलेगा, एकदम आपको टेंशन नहीं लेना, बस सब्सक्राइब करके आपको रखना है। फिर उपसार संयोजन यौगिक का नामकरण जो कि मैंने बताया आईयूपीएसी यही है। फिर भैया संयोजकता बंध सिद्धांत यहाँ पर आप देख सकते हो, एक होता है क्रिस्टल क्षेत्र सिद्धांत, इसको बोलते हैं संयोजकता बंध सिद्धांत को वीबीटी यानी बैलेंस बॉन्ड थ्योरी, एक होता है सीएफटी यानी क्रिस्टल फील्ड थ्योरी यानी क्रिस्टल क्षेत्र सिद्धांत। ये जो दो सिद्धांत है बोर्ड एग्जाम के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है और ये आपके हंड्रेड एंड वन परसेंट जो वीबीटी वाला प्रश्न है ये तो आपका आएगा ही आएगा, ठीक है। और एक आपका आईयूपीएसी। इस चैप्टर में ले दे करके कुल टोटल तीन चैप्टर जो, तीन क्वेश्चन हैं जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे, इसलिए मैंने उनको बता दिया आपके सामने। फिर यहाँ से आता है भैया लिगेंड क्या होते हैं, इसके प्रकार या लिगेंड किसे कहते हैं, है ना, धनात्मक ऋणात्मक लिगेंड, उदासीन लिगेंड जो प्रकार होते हैं उनको भी आप एक्सप्लेन कर सकते हो। तो ये जो क्वेश्चन आएगा लगभग ज़्यादा से ज़्यादा आपका आ जाएगा अगर दो नंबर में, ठीक है, इससे ज़्यादा में नहीं आएगा। तो यहाँ से स्टार्ट होता है सेकेंड पार्ट हेलो एल्केन और हेलो एरिन वाला चैप्टर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में। इसमें भैया हेलो एल्केन का नामकरण आपको पूछेगा, फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया ये नेमिंग रिएक्शन है, वुड्स फिटिंग अभिक्रिया हो गई, ठीक है। इसके बाद एस एन वन और एस एन टू रिएक्शन, जिसको क्या बोलते हैं आप, नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं। इन दोनों में से ये जो दोनों रिएक्शन है दोनों बोर्ड एग्जाम के लिए हंड्रेड एंड वन परसेंट इंपॉर्टेंट हैं। इसके बाद देखिएगा क्लोरोफार्म क्या होता है, इसका निर्माण क्लोरोबेंजीन हो गया, क्लोरोफ्लोरो, फ्लोरोकार्बन हो गया, एल्कोहल हो गया। एल्कोहलों का नामकरण कैसे करते हैं, एल्कोहलों का परीक्षण, इसके लिए मैंने आपको तीन नियम बताए, दो नियम बताए थे। एक भैया होता है ल्यूकास अभिकर्मक, जिसके द्वारा हम लोग जो है इसका परीक्षण करते हैं। एक क्या होता है विक्टर मेयर परीक्षण, ठीक है ना। ये दोनों इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो इन दोनों में से कोई एक बोर्ड एग्जाम में आता है हर बार, मतलब आते दोनों हैं लेकिन पेपर के सेट बदल जाते हैं। जैसे मान लो कि आपके पास ए बी कोड का पेपर आ गया, किसी के पास ए सी, किसी के पास ए डी, है ना, ऐसे करके सेट चलते हैं। तो उनमें कहीं ना कहीं एक दो सेट में जो है क्वेश्चन अलग अलग रहते हैं। तो इन दोनों में से कोई सा भी आपके सामने रख सकता है, ठीक है। तो ये आपको कर लेना। इसके बाद देखिएगा यहाँ से स्टार्ट है भाई आपका इकतालीस बयालीस नंबर, एथिल अल्कोहल तथा एथेनॉल, फिनॉल का बारे में, फिनॉल का वर्गीकरण कितने भागों में बांटा गया है, फिर आईयूपीएसी यहाँ से भी बनते हैं, जो कि मैंने इस चैनल पर बहुत सारे वीडियो ऑलरेडी डाल रखे हैं और आने वाले टाइम पर आपको वीडियो मिलते रहेंगे। फिनॉल के निर्माण की विधियाँ हो गई, ईथर और ईथरों का वर्गीकरण हो गया, है ना। डाई एथिल ईथर बनाने की विधि, डाई एथिल ईथर आप जानते हैं क्या होता है, ये इसका फार्मूला क्या होता है डाई एथिल ईथर का, ये होता है C two H five O C two H five, ये होता है भाई डाइएथिल ईथर। इसके बनाने की विधि एक होता है विलियमसन संश्लेषण विधि, है ना, विलियमसन संश्लेषण विधि से, और एक मान लो प्रयोगशाला में भी पूछ सकता है, तो आपको कर लेना है। यहाँ से है भाई एल्डिहाइड क्या होते हैं, नेक्स्ट एल्डिहाइड और कीटोन का नामकरण पूछेगा, कार्बोक्सिलिक अम्ल क्या होते हैं, ठीक है ना, कार्बोक्सिलिक अम्लों का वर्गीकरण हो गया, कार्बोक्सिलिक अम्लों का नामकरण, सिम्ट अभिक्रिया जो कि नेमिंग रिएक्शन है, एसीटोन के निर्माण की प्रयोगशाला विधि, देखो प्रयोगशाला विधि भी बोर्ड एग्जाम में आती है और टोटल पाँच नंबर का ये आता है बोर्ड एग्जाम में, प्रयोगशाला विधि, लेबोरेटरी मेथड, ठीक है। तो प्रयोगशाला विधि में क्या क्या चीजें रहेंगी, देखो आपको सबसे पहली बात तो इसमें देखो डायग्राम बनाना पड़ेगा, क्या आपका जो चित्र होता है चित्र बनाएंगे। इसके बाद इसका आप लोग क्या करोगे भैया, औद्योगिक निर्माण एक बार बता देना ऊपर, ठीक है ना। इसके बाद यहाँ पर इससे आएगा कि जैसे आप एसीटोन बना रहे हो तो बोलेगा एसीटोन की निम्न के साथ अभिक्रिया भी करो, तीन नंबर का चित्र का और परिभाषा का और रिएक्शन का मिलेगा। फिर आपको निम्न के साथ जैसे अभिक्रिया कर, कर दिया, एच आई के साथ करो, पी टू ओ फाइव के साथ करो, तो ये यौगिक देगा, तो इनके साथ रिएक्शन कराना पड़ेगा जो कि दो नंबर यहाँ से मिलेगा। तो इस तरीके से ये जो क्वेश्चन है आपका बोर्ड एग्जाम में बनता है और आपको इनको प्रयोगशाला विधियों को बहुत ध्यान तरीके से तैयार करना है। फिर आपका यहाँ से आता है छप्पन नंबर फार्मिक अम्ल नाइट्रोबेंजीन, फिर है एथिलेमीन बनाने की ये भी प्रयोगशाला विधि है, ठीक है ना। है डाइएजोनियम लवण का निर्माण, कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट का वर्गीकरण कितने भागों में बांटा है, सेल्यूलेज क्या होता है, एमिनो अम्ल क्या है, प्रोटीन और इसके उपयोग पूछ सकता है। फिर भैया डीएनए और आरएनए में क्या पूछेगा भैया अंतर, जो कि आप बोलेंगे भैया ये तो हमारा बायोलॉजी का टॉपिक है, तो जी हाँ बायोलॉजी में पूछता है और ये केमिस्ट्री का भी टॉपिक है आपका, ठीक है ना, केमिस्ट्री में पूछता है ये। एंजाइम क्या होता है, विटामिन क्या होता है, ग्लूकोज की फिशन संरचना, ये इंपॉर्टेंट है, ये आपका वी वी आई वाला प्रश्न है, ठीक है ना। फिर यहां से आपका आता है भैया डीएनए फिंगरप्रिंटिंग क्या है, और अब इससे टॉपिक आपके केमिस्ट्री में क्या बनते हैं, क्या होता है जब और कैसे प्राप्त करेंगे, कहता है केवल रासायनिक समीकरण दीजिए, इस तरीके से बोलता है ना, केवल रासायनिक समीकरण दीजिए ऐसे करके, ठीक है ना। तो इन्हीं से आपका ये बनता है, तो इनको मैं एक एक वीडियो में कंप्लीट आपका कवर करा दूंगा। तो यहाँ से हमारा Physics जो है पूरा कंप्लीट, प्लस आपका केमिस्ट्री भी पूरा कंप्लीट है ना। तो इकहत्तर टॉपिक आपके केमिस्ट्री में हो गए और अस्सी टॉपिक आपके Physics में हो गए। टोटल कितना हुआ एक सौ इक्यावन, यानी एक सौ पचास इक्यावन टॉपिक आपके यहाँ से हो गए। और अगर इतने प्रश्न आप लोग कर लेते हो तो Physics Chemistry में आपको डरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं होगी। अब आइए यहाँ से आते हैं अपने बायोलॉजी पर।
तो देखो बायोलॉजी यानी जीव विज्ञान में आपको कितने टॉपिक पढ़ने हैं वो हम लोग अब जानने वाले हैं। बायोलॉजी में आपको पता है कि भैया इसमें जो है आपका आता है एक डायग्राम वाला टॉपिक भी है, चित्र भी इसी में आएंगे, इसी में आपकी इंपॉर्टेंट टिप्पणी आएंगी, है ना, टिप्पणी भी रहती हैं, और साथ में आपका यहाँ पर कुछ नियम रहेंगे। तो अब हम लोग यहाँ पर जानेंगे सारे क्वेश्चनों को, आपको पूरे बुक में साठ टॉपिक मैं बताऊंगा, यानी कि साठ क्वेश्चन जो कि आप पूरी बायोलॉजी में बेहद कम समय में बेहतरीन तरीके से इनको तैयार आप लोग कर सकते हो। चलिए तो यहाँ से पहला जो प्रश्न है बनता है आपका डायग्राम से है, चित्र देख सकते हो, परिपक्व परागकोश का चित्र। फिर आपका दूसरा भी चित्र है अपरिपक्व परागकोश का चित्र। तो ये दोनों चित्र बेहद ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए होने वाले हैं, ठीक है ना, ये आप लोग कर लोगे। फिर भैया आता है आवृत बीजी बीजांड का, ये भी चित्र का क्वेश्चन है, यहाँ पर चिन्ह लिखा है तो आप इसको चित्र कर लेना, ठीक है। इसके बाद परागण क्या होता है, द्विनिषेचन क्या होता है। फिर यहाँ से आता है अनिषेक फलन, जो कि आपको पता है बिना निषेचन के फल निर्माण की प्रक्रिया को हम लोग अनिषेक फलन कहते हैं, ठीक है ना। और ऐसी प्रक्रिया में जो फल बनते हैं उनको हम लोग अनिषेक फल कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर आपके सामने है लघु बीजाणु जनन क्या है, फिर आपका है गुरु बीजाणु जनन, नेक्स्ट है आवर्त चक्र, अगला है अंडाणु जनन, ठीक है। और फिर आपका आता है शुक्राणु जनन, ठीक है ना। फिर क्या है, मनुष्य में यौन संबंधी रोग, यानी मनुष्य में यौन संबंधी रोग कौन कौन से हैं उनके आप लोग नाम बताएंगे। और इनसे मान लो कि पूछ लेगा कि रोकथाम के उपाय बताओ या ऐसे करके आएगा तो उनको भी आपको बताना पड़ेगा। फिर भैया एक बेहद इंपॉर्टेंट बायोलॉजी का प्रश्न है परिवार नियोजन, जिसमें आपको दो विधियां पढ़ाई गई हैं, एक होती है स्थायी विधि, है ना, एक आपको पढ़ाई गई होगी अस्थायी विधि, ठीक है ना। तो इन दोनों विधियों को आपको पहले करना पड़ेगा, दोनों इंपॉर्टेंट है। फिर आपका है अनुवांशिक रोग, इस टॉपिक को पढ़ना है। प्रभाविता और अप्रभाविता बताइए, एक संकर और द्विसंकर क्रॉस हो गया, अपूर्ण प्रभाविता के बारे में। मेंडल के नियम, जो कि आपको इसमें तीन नियम टोटल पढ़ाए गए होंगे, है ना, तीन नियम, तीनों को आपको तैयार करना है। तीन में से दो नियम आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। जैसे कि मान लो आपका प्रभाविता नियम है, स्वतंत्र अभियोहन का नियम है, है ना, तो आप क्या करेंगे उनमें से कोई दो आपके बोर्ड एग्जाम में रखे जाते हैं। अब पढ़ने तीन है, तीन में से कोई दो, इस तरीके से पूछता है। नेक्स्ट देखिए, मनुष्य में लिंग निर्धारण को आपको इसको क्या करना है, रेखा चित्र बनाकर समझाना पड़ेगा, पूछता है प्रश्न इस तरीके से, रेखा चित्र बनाकर। जीन क्या होता है, डीएनए तथा आरएनए के बारे में, डीएनए और आरएनए में अंतर, जो कि मैंने बताया कि बायोलॉजी का ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। वाटसन और क्रिक मॉडल भी पूछता है डीएनए का, जिसमें आपको क्या रहेगा, आप इस तरीके से जो संरचना बनाते हैं ना डीएनए की, ऐसे करके ये बनता है ना दो हेलिक्स, डबल हेलिक्स, ऐसे करके चलता है। इसमें आपको बताना है कि इसमें जो बेस जुड़े रहते हैं एक के साथ, मान लो टी जो है डबल ट्रिपल वन जितने आपको पता ना एडेनिन थाइमिन ऐसे करके ये जुड़ते हैं। तो क्रिक मॉडल और वाटसन और क्रिक मॉडल में यही चीज़ समझाई गई, तो ये आपको चित्र समझाना पड़ेगा, ठीक है ना। ये वाला जो चित्र है, चित्र को आपको समझाना पड़ेगा इसमें, तो इसको आप लोग कर लीजिएगा। बाकी बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर। आपका अगला है अनुवांशिक कूट क्या होता है, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के बारे में, है ना, इंटरफेरॉन्स क्या होते हैं, प्रतिरक्षा तंत्र, स्टेम कोशिका हो गया, संक्रामक और असंक्रामक रोग हो गया, मलेरिया, डेंगू बुखार क्या होता है इसके बारे में, वाहित मल हो गया, बायोगैस हो गया, ठीक है, जैव प्रौद्योगिकी के बारे में, पीसीआर इसको बोलते हैं भैया polymerase chain reaction, polymerase chain reaction इसकी खोज किसने करी थी? तो आपको पता है कैरी मुलिस ने, ठीक है ना। और ये प्रश्न भैया बहुत ही बार पूछा गया है। डीएनए लाइगेज क्या होता है, प्लाज्मिड्स क्या होता है, ठीक है, तो इसको आप लोग कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ से हम लोग इसका सोल्यूशन भी देंगे आपको, स्क्रीन पर कहीं ना कहीं नंबर आपको दिख जाएगा। तो अगर आप ये नोट्स परचेज करोगे तो देखो आपको यहाँ पर क्या क्या मिलेगा। आपको Physics का, केमिस्ट्री का, बायोलॉजी का, हिंदी का, है ना, यूपी बोर्ड के लिए इंग्लिश का, ये पांचों सब्जेक्ट, ठीक है ना, पांच विषय मात्र आपको कंप्लीट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ निन्यानवे रुपए में ऑल सब्जेक्ट का हैंड रिटन पीडीएफ मिलेगा, जो कि आपको इस नंबर पर कांटेक्ट करना है nine five double one four seven zero five three four. इस दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर आपको क्या करना है भैया, मैसेज कर देना है, ठीक है ना, व्हाट्सएप पर। तो मैं आपको क्या है, ये सारे के सारे जो क्वेश्चन टॉपिक जितने भी बता रहा हूँ Physics Chemistry के अलावा हिंदी इंग्लिश का भी आपको कंप्लीट इस नंबर पर कांटेक्ट करने पर मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। तो आप लोग इस नंबर पर दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हो, ठीक है ना, इस पर। और प्राइस कितना है, निन्यानवे रुपये ऑल सब्जेक्ट का, ठीक है ना, Physics का, केमिस्ट्री का, बायोलॉजी, हिंदी, इंग्लिश कंप्लीट तरीके से, और इन सभी का सोल्यूशन भी वहीं पर आपको दिया जाएगा। इसके बाद देखो बायोपायरेसी, क्राई प्रोटीन हो गया। नेक्स्ट यहाँ पर आता है समष्टि और समुदाय के बारे में, सहोपकारिता क्या होता है, परभक्षी क्या होता है, ये छोटे छोटे टॉपिक हैं और इन पर टिप्पणी लिखने के लिए आएगा। स्पर्धा हो गया, परिजीविता हो गया, सहभोजिता, सहजीवन, अनुकूलन, है ना, मरुद्भिद, पर्यावरण हो गया, जैव विविधता क्या होती है, राष्ट्रीय उद्यान, तापीय स्थल और बांध परियोजना। फिर क्या है, घड़ियाल परियोजना यहाँ पर इसी में सम्मिलित है पचपन नंबर क्वेश्चन में। फिर है अभ्यारण्य, रेड डाटा बुक, और फिर क्या है संकटग्रस्त प्रजातियां, फिर है वन्य जीव, और लास्ट टॉपिक है भैया जैव विविधता संरक्षण। तो टोटल यहाँ से आपको कितने टॉपिक हमने बता दिया, साठ टॉपिक आपके बायोलॉजी में, सत्तर से बहत्तर टॉपिक आपको केमिस्ट्री में, और अस्सी टॉपिक आपको हमने बताया कि, किसमें, Physics में। अब आप जोड़ लो यहाँ पर टोटल कितना होता है, एक सौ बारह के लगभग। तो अगर आप एक सौ ये दस टॉपिक लगभग, सॉरी यहाँ पर आपका होता है दो सौ दस, है ना, दो सौ बारह। तो आप लोग अगर ये दो सौ दस टॉपिक लगभग तैयार कर लोगे तो बोर्ड एग्जाम में आपको फिर Physics Chemistry Biology में डरने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और अगर आप इसका पीडीएफ चाहते हैं इन्हीं टॉपिक का और पूरा सोल्यूशन के साथ चाहते हैं तो मैंने आपको बता दिया कि स्क्रीन पर जो नंबर दिया गया है इस पर कॉन्टैक्ट कर लेना। मात्र निन्यानवे रुपये प्राइस है, आपको ऑल सब्जेक्ट का पूरा सोल्यूशन मिल जाएगा, है ना, पूरा आंसर के साथ पीडीएफ। तो कांटेक्ट कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कर देना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक के लिए। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।